किसान भाईयो नमस्कार मैं हूँ रामलाल धाकड और आप देख रहे हैं स्माइट एग्रिकल्सर यूट्यूब चैनल इस वीडियो में हम प्याज में जुलसा रोग और थ्रिप्स के बारे में बात करने वाले हैं किसान भाईयो अगर आपके प्याज में जुलसा रोग या थ्रिप्स का अटेक हो जाता है तो उससे पोदे की ग्रोथ रुख जाती है पोदा पूरी तरह से कमजोर पड़ जाता है पत्यों में पीलापन आ जाता है जिसके कारण प्याज की जड़ में बनने वाला कंद बहुत छोटा बनता है इसलिए अगर आप प्याज के कंद के अकार को बढ़ाना चाते हैं मतलब कि प्याज की अधिक से अधिक पैदावार प्राप्त करना चाते हैं आपके प्याज में त्रिप्स और जुल्सा रोग का बिल्कुल भी अटेक नहीं होना चाहिए लेकिन प्याज में त्रिप्स और जुल्सा रोग आसानी से कंट्रोल नहीं होते हैं क्योंकि मुझे किसानों के लगातार कमेंट मिल रहे हैं जिन में किसानों का कहना है और हमें इनको कंट्रोल किस प्रकार से करना चाहिए हमें कौन-कौन सी दवाओ का प्रियोग करना चाहिए जिससे प्याज में जुलसा रोग और थ्रिप्स असानी से कंट्रोल हो जाए तो इसकी पूरी जानकरी के लिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंतो तक देखिए और आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके पास में जो गंटी का निसान आया है उसे भी जरूर दबा दीजिए ताकि हम जैसे नया वीडियो अफलोड करें उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाए किसान भाईयो अब सबसे पहले जुलसा रोग के बारे में बात करते हैं तो जुलसा रोग स्टेम फीलियम बेसिक एरियम नामक पंगस से पहलता है और इसे बलाश्ट के नाम से भी जाना जाता है इस रोग में प्याज की पतिया जुलसी हुई नजर आती है और पतिया पीली पढ़कर नीचे की तरफ लटक जाती है अगर इस रोग को समय रहते कंट्रोल नहीं किया जाता है तो पोदा पूरी तरह से सूख जाता है और पेदावार में 40-50% तक की कमी हो जाती है अगर इसको कंट्रोल करने के तरीके के बारे में बात करें तो जुलसा रोग को कंट्रोल करने के लिए आपको अच्छी फंगी साइड का प्रियोग करना चाहिए इसके लिए आप थायोफेनेट मेथाईल 67% WP या कारबेंडाजिंग प्लस मेंकोजेब या कॉपर ओक्सी कुलॉराइड या आपको किसी अन्य टेक्निकल कवाली अच्छी फंगी साइड का प्रियोग करना चाहिए अब अगर थ्रिप्स के बारे में बात करें तो थ्रिप्स एक प्रकार के रस्टूसक कीट होते हैं जो पत्यों के बीच में रहते हैं जैसा कि आपको वीडियो में दिखाए दे रहोगा कि थ्रिप्स पीले रंग के काले रंग के या सपेद सिल्वर रंग के हो सकते हैं त्रिप्स जब छोटी अवस्ता में होते हैं तब पीले रंगे होते हैं और जब एडल्ट हो जाते हैं तब उनका रंग काला हो जाता है त्रिप्स पत्यों का रश्ट उष्त हैं जिससे पोधा कमजोर पड़ जाता है पत्यों पर सफेल जब रंग के दबवे पड़ जाते हैं और किसान बायो जिस जगह से त्रिप्स रश्ट उष्त हैं लेकिन TRIPS आसानी से किसी भी दवाई से कंट्रोल नहीं होते हैं TRIPS को खत्म करने के लिए हमें Preventive Spray करने की जुरत होती हैं क्योंकि अगर प्याज में TRIPS का Heavy Attack हो जाता हैं तो वह किसी भी दवाई से कंट्रोल नहीं होते हैं अगर बात करें कि हमें कौन-कौन से दवाई का प्रियुक करना चाहिए तो आप बायर कंपनी की Jump, Shizenta कंपनी की Alika, Doe कंपनी की Delegate, Gada कंपनी की Police, बायर कंपनी की Legenda, Shizenta कंपनी की Karate, Politrine या फिर बायर कंपनी की Admire जैसी किर्णासक का प्रियुक कर सकते हो किसान भायो इसके लावा प्याज में कई बार पोशक्ततों की कमी के कारण भी पिलापन आ जाता है तो आपको जमीन में Mix Micronutrient युक्त खाद का प्रियुक जरूर करना चाहिए जिसके रूप में आप उत्तम कंपनी के संपूर्ण खाद का प्रियुक कर सकते हो किसान भायो चलिए अब बात करते हैं कि प्याज में जुलसा रोग और त्रिप्स को कंट्रोल करने के लिए कौन कौन सी दवाव का कितनी मात्रा में पुरियुक करना चाहिए तो इसके लिए हम आपको कुछ दवाव के कॉम्बिनेशन के बारे में बताने वाले हैं जिन में सी किसी एक कॉम्बिनेशन का पुरियोग आप कर सकते हूँ तो पहले कॉम्बिनेशन में आप एक एकड में 80 ml डव एग्रो सैंस की डेलिगेट किरना सक और 80 ग्राम बायर की नेटिव फंगी साइड और इसके साथ 250 ml सिलिकोन चिप को इनको मिलाकर स्प्रे कर सकते हूँ इसके लावा आप दूसरे कॉम्बिनेशन में एमिडा कुलोप्रीड 40% प्लस पिपरोनिल 40% का परती एकर 50 ग्राम मतलब की जो बायर कंपनी की लेजेंटा हैं ये गाड़ा कंपनी की पुलिस हैं इनमें सी किसी एक कीड़ना सक और उसके साथ 250 ml एमिस्टा टोप फंगी साइड और उसके साथ 250 ml सिलिकोन चिप को इन तिनों को मिलाकर स्प्रे करोगे तो भी आपको बहुती अच्छा रिजल्ट मिलेगा इसके लावा अगर आपके प्याज में थ्रिप्स का ज्यादा आठेक नहीं हो रहा हैं आप अगर प्रिवेंटिव में स्प्रे करना चाहते हो तो आप एक एकड़ में 250 ml प्रोपेनोपोस 40% प्लस साइपर मेथिन 4% और उसके साथ 250 ml लेमडा साइलोत्रिन 5% इसी उसके साथ 250 ml टाटर ताकत फंकी साइड और 250 ml सिलिकोन चिप को इनको मिला कर भी स्प्रे कर सकते हो यह आप सिजेंटा कंपनी की क्यूरा क्रोण कीड़नासक जिसमें होता है प्रोपेनोपोस 50% इसका प्रियोग 300 ml प्रोपेनोपोस 50% और उसके साथ 250 ml लोक को फंकी साइड और 250 ml particles को मिला कर इस्प्रे कर देना चाहिए किसान भाइयो मैंने आपको 4 kombination के बारे में बताया हैं और अगर आप 60 दिनों पर कर रहे हो तो एनपी के 0-24 जैसे खादों का प्रियोग कर लेना तो किसान भाईो अगर आप वीडियो में बताए कि स्टेप्स को फोलो करते हैं तो आप अपने प्याज में जुल्चा रोग और थ्रिप्स को आसानी से कंट्रोल कर सकते हो तो आपको वीडियो कैसा लगा वीडियो के बारे में आपकी क्या राहे हैं कमेंट करके अवश्य बताएए वीडियो पसंद आया हो तो लाइक सेर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें चले मिलते हैं अगले वीडियो में जै जवान जै किसान